आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया कि point charge माइनस क्यू है जो मूव कर रहा है around another charge Q under the electrostatic attraction. तो बोल रहा पाथ फॉलोड इज elliptical है देन, तो इसमें से कौन सी ऑप्शन करेक्ट है? ठीक है, तो देखो जो बोल रहा है कि इस तरीके से एक elliptical पाथ में एक चार्ज है, यहाँ पे सेंटर पे कैपिटल क्यू चार्ज है और यहाँ पे एक माइनस क्यू चार्ज इस तरीके से इसमें घूम रही है। ठीक है, तो देखिए जब ये इस तरीके से रोटेट करी तो अंडर सेंट्रीपिटल फोर्स, मतलब दैट इज electrostatic attraction के कारण, तो देखो यहाँ पे अगर कभी चार्ज रहेगा तो इस पर क्या होगा, ये इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगेगा, ठीक है, जिसको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं। इन दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज होने के कारण, और ये जो फोर्स लगेगा वो किसके बराबर होगा, K Q into Q upon R square के बराबर होगी। ठीक है, और अट्रैक्टिव फोर्स लगेगी, तो इस तरीके इस फोर्स के कारण ये यहाँ पे घूमेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दो कि ये आर पे डिपेंड कर रहा है, मतलब ये वाली डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है। कौन सी डिस्टेंस पे, ये वाली डिस्टेंस पे। ठीक है, तो ये वाली डिस्टेंस यहाँ पे अगर आ रहे हैं तो यहाँ पे चेंज होगी डिस्टेंस, यहाँ पे डिस्टेंस चेंज होगी। ठीक है, तो एक चीज़ ध्यान दीजिए कि अगर सपोज करो इसका मास यहाँ पे चार्ज का मास एम है, ठीक है, तो ये घूमने के कारण इस पे क्या होगा, एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। कौन सी force, M V square upon R. और ये फोर्स और ये फोर्स और ये फोर्स और ये फोर्स क्या होनी चाहिए, एक दूसरे के इक्वल होनी चाहिए, तभी तो ये elliptical मोशन क्या होगा, सक्सेसफुल हो पाएगा। तो एम वी स्क्वायर जो होगा, M V square upon R equals to K Q into Q upon R square के इक्वल होनी चाहिए। तो आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा और वी स्क्वायर इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारे पास, देखो तो root K Q Q upon M into R, मतलब जो वी है ये वी के इक्वल आएगा, वी स्क्वायर नहीं। ठीक है, तो वी जो होगा वो क्या होगा, स्क्वायर रूट ऑफ आर पे डिपेंड करेगी, मतलब आर की वैल्यू अगर यहाँ से चेंज होती है, ठीक है, तो यहाँ पे वी की वैल्यू भी चेंज होगी। ठीक है, इतनी बातें क्लियर होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, the angular momentum of minus Q remains constant. Angular momentum की बात है तो एंगुलर मोमेंटम चेंज कैसे होता है, देखो जैसे लीनियर मोमेंटम चेंज होने के लिए क्या होनी चाहिए कि जिस डायरेक्ट किसी उस पर एक फोर्स अप्लाई होना चाहिए, अनबैलेंस्ड फोर्स, ठीक है, तभी उसकी लीनियर मोमेंटम चेंज होगी। और उसे वैसे ही एंगुलर मोमेंटम चेंज होने के लिए क्या होनी चाहिए, उस पर एक टॉर्क अप्लाई होनी चाहिए। ठीक है, तो अगर इस पॉइंट के अबाउट अगर हम एंगुलर मोमेंटम निकालते हैं इस पॉइंट चार्ज क्यू का, ठीक है, ये माइनस क्यू वाली चार्ज का, तो यहाँ पे क्या देखो ये जो फोर्स है वो डायरेक्टली इस पॉइंट की तरफ है, तो इसके कारण इस पर टॉर्क कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, मतलब net torque अगर हम देखेंगे इस बॉडी पे ऑन माइनस क्यू जो आएगा वो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और अगर नेट टॉर्क अगर जीरो है दैट मीन्स उसकी एंगुलर मोमेंटम चेंज कैसे करेगी, एंगुलर मोमेंटम तो चेंज नहीं कर सकती है। तो एंगुलर मोमेंटम चेंज होने के लिए क्या होनी चाहिए, नेट टॉर्क जीरो नहीं होनी चाहिए। दैट मीन्स इसका जो एंगुलर मोमेंटम होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। ठीक है, एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट है, that mean option number one correct है। Linear momentum of minus Q remains constant, ये कांस्टेंट नहीं रहेगा। Angular momentum of the minus charge minus Q remains constant. Angular speed, angular speed की बात की जा रही है कि ये कांस्टेंट रहेगी। तो यहाँ पे देखिए एंगुलर स्पीड को कांस्टेंट की बात की जा रही है, तो मान के चलो ये ओमेगा एंगुलर स्पीड से अगर रोटेट करा तो इसके एंगुलर मोमेंटम जो आएगी वो क्या हो जाएगी, एम ओमेगा आर स्क्वायर हो जाएगा इसका एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, इक्वल्स टू कांस्टेंट आ जाएगा। और आप यहाँ से देखो कि तो ओमेगा है वो इन किस पर डिपेंड कर रहा है, आर स्क्वायर पर डिपेंड कर रहा है, मतलब आर की वैल्यू तो हर जगह चेंज हो रही है ना, आर की वैल्यू हर पॉइंट पे क्या हो रही है, चेंज होते जा रही, दैट मीन्स इसकी एंगुलर स्पीड भी कांस्टेंट नहीं रहेगी। ठीक है, तो ये भी ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। Linear speed of the charge minus Q constant, linear speed हमने देखा कांस्टेंट कैसे होगा, अगर ये जब वी ही इस पर डिपेंड कर रहा है, आर पर डिपेंड कर रहा है, तो लीनियर स्पीड भी कांस्टेंट नहीं होगा। ठीक है, वैसे ही लीनियर मोमेंटम कांस्टेंट नहीं होने का कारण क्या है, linear momentum equals to M into V लिखते हैं, एम तो कांस्टेंट लेकिन वी चेंज कर रहा है। ठीक है, तो इसके कारण ये भी ऑप्शन इनकरेक्ट, ये भी ऑप्शन इनकरेक्ट, तो इसका जो आंसर होगा that is option number one हो गया। ठीक है, यही हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।